हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों, ये कंपनी आप देख रहे हैं, इसका प्राइस है तेरह सौ अट्ठावन रुपये, ठीक है। सबसे पहले इसका बावन बिग का हाई दिखाता हूँ। इसका बावन बिग का हाई है देखिए पच्चीस सौ तिहत्तर रुपये। अब आपने दोस्तों हमारे टाइटल पे देखा होगा कि इस स्टॉक में जोरदार गिरावट हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि क्यू फोर के रिजल्ट में बहुत बड़ा लॉस आया है, ठीक है। ये एक्सपेक्टेशन नहीं था, तो बिल्कुल भी दोस्तों मार्केट इसको अच्छी तरीके से वेलकम नहीं करेगा। ये कंपनी मार्केट में अभी हाल फिलहाल में आई है, ठीक है। आईपीओ के माध्यम से जब कंपनी मार्केट में आ रही थी तो आईपीओ में दोस्तों बहुत ही ज़ोरदार चर्चा रही थी और आईपीओ में लिस्टिंग गेन भी बहुत ज़ोरदार इसने अपने इन्वेस्टर को दिया था। सभी तरफ से अच्छा खासा पैसा बना के दिया, लेकिन जैसे ही वो मार्केट में आई, मार्केट में बिल्कुल भी ये कंपनी टिक नहीं पा रही है, ठीक है। देखिए ओवरऑल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो आप देख सकते हो कंपनी कब मार्केट में लिस्ट हुई थी, कहाँ से कहाँ तक गई, उसके बाद देखिए पूरी नीचे आ गई, फिर एक रिकवरी का मोड आया, ठीक है। इसको देखते हुए इन्वेस्टर ने फिर इन्वेस्टमेंट किया होगा, लेकिन फिर से ये गिर चुकी है और कंपनी का जो वैल्यूएशन है ना मार्केट में, वो बिल्कुल भी इसको डिजर्व नहीं कर रहा है, जिसके कारण कंटिन्यूसली स्टॉक में क्या हो रहा है, प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। तो चलिए चलते हैं अब इसकी ऑफिशियली पीडीएफ के ऊपर और देख लेते हैं कि इसके क्यू फोर के नंबर हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं और ये कंपनी कौन सी है और किस इंडस्ट्री में काम करती है, ये सब चीज़ भी हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कंसोलिडेटेड वाले नंबर है। वैल्यूएशन बता देता हूँ मिलियंस में, पोर्शन बता देता हूँ मार्च 21, दिसंबर 21 और मार्च 22। तो सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं टोटल इनकम की कंपनी का बिजनेस कितना हुआ है इस क्यू में, ठीक है। तो बिजनेस हुआ है नौ हज़ार आठ सौ चौवालीस का, ठीक है। दिसंबर क्यू में हुआ था ग्यारह हज़ार का, ठीक है। और मार्च 21 में हुआ था लगभग साढ़े सात हज़ार का, ये हम रेशो मान के चल सकते हैं। तो आप देख सकते हो कि साढ़े सात हज़ार का लगभग दोस्तों नौ हज़ार आठ सौ पे पहुंच चुका है। तो सालाना तौर पे तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे हमें टोटल इनकम मतलब बिजनेस में गिरावट देखने को मिल रही है और ये बिल्कुल भी सही सिग्नल नहीं है इसके शेयर होल्डर के लिए, ठीक है। उसके साथ ही नीचे आप आ जाते हैं खर्चे पे, क्या इस कंपनी ने खर्चे को कंट्रोल कर पाई है या नहीं, ये देखने वाली बात है। तो इस क्यू में खर्चा आप देख सकते हो कितना देखने को मिल रहा है, नौ हज़ार सात सौ छियासी का, ठीक है। दिसंबर क्यू में देखने को मिला था दस हज़ार छः सौ बहत्तर का और मार्च इक्कीस में देखने को मिला था दोस्तों सात हज़ार दो सौ पैंतालीस का। तो खर्चा भी दोस्तों स्लाइडली तरीके से बढ़ा है और कंपनी के पास प्रॉफिट कितना बचा है, मात्र अट्ठावन अट्ठावन। तो हम, हम इसको अगर करोड़ में कन्वर्ट करें तो पाँच करोड़ आठ लाख रुपए के आसपास कंपनी ने मुनाफा कमाया है, ठीक है।
दिसंबर में करीबन तीन सौ उनहत्तर का था, ठीक है, प्रॉफिट, मतलब ऑलमोस्ट मान के चल सकते हो 36 करोड़ के आसपास का। और मार्च 21 में 204 का यहाँ पर क्या था, मुनाफा था, मतलब हम करोड़ में कन्वर्ट करें तो 20 करोड़ के आसपास का था, ठीक है। अब उसके बाद देखिए एडजस्टमेंट होना है, टैक्स पे करना है, ठीक है। तो सब एडजस्टमेंट होने के बाद, टैक्स पे करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर अट्ठावन का जो प्रॉफिट है वो कितना हो गया दोस्तों, 75, ठीक है। क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ पर कुछ एडजस्टमेंट हुआ है टैक्स पे करने के बाद। मतलब दोस्तों 5 करोड़ 8 लाख का जो प्रॉफिट है वो 7 करोड़ 5 लाख पे आ गया है, ठीक है। और उसके साथ ही देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो नेट प्रॉफिट कंपनी के जेब में गया था दिसंबर क्यू में वो 290, मतलब दोस्तों 29 करोड़ के आसपास। और मार्च 21 की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी के नेट प्रॉफिट में कितना था वहाँ पर, एक सौ उन्यासी, मतलब लगभग 17 करोड़। तो आप देख सकते हो सालाना तौर पे भी बड़ी सी गिरावट है, ठीक है, और क्यू वन क्यू बेसिस पे भी बड़ी सी गिरावट है। अगर आप नेट प्रॉफिट इसको मान के चलो, ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट है क्योंकि, ठीक है, कंपनी ने इतना प्रॉफिट निकाला है, आप लॉस करो प्रॉफिट करो, आपने करोड़ों में बिजनेस किया, लाखों में बिजनेस किया, हजारों में किया है, आपको टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स दिया कुछ दोस्तों और उनका कुछ अलग जॉइंट वेंचर वाला प्रॉफिट जुड़ा होगा, कुछ अलग से आइटम का प्रॉफिट जुड़ा होगा, तब जाके ये प्रॉफिट बना है, ठीक है। फिर भी यहाँ पर क्या है, गिरावट देखने को मिल रही है और ये बिल्कुल भी दोस्तों सही सिग्नल नहीं है। जब इस कंपनी का बिजनेस मॉडल अगर आप उठा के देखेंगे बहुत इंटरेस्टिंग देखने को मिलेगा। इसके जो बड़े-बड़े ब्रांड एम्बेसडर है, ठीक है, वो भी देखने को हमें मिलेंगे, ठीक है, लेकिन उस हिसाब से मार्केट में टिक नहीं पा रहा है, ठीक है। साथ में हम देख लेते हैं दोस्तों ईपीएस। तो ईपीएस की अगर मैं बात करता हूं तो ईपीएस इस क्यू में मात्र 18 पैसे की है, दिसंबर क्यू में 60 पैसे की थी और मार्च 21 में 38 पैसे की थी। तो आप ईपीएस से भी कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें मोमेंटम पूरी तरीके से ख़राब होता देखने को मिल रहा है इस कंपनी का। तो हम किस कंपनी की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो नाम आपको देखने को मिलेगा ई कॉमर्स वेंचर लिमिटेड, जिसे हम दोस्तों नायका के नाम से जानते हैं, ठीक है। नायका एक फैशन कंपनी है, ठीक है, और बड़े-बड़े इसके ब्रांड एम्बेसडर भी हमें देखने को मिलते हैं जो फिल्म स्टार है, ठीक है। लेकिन उस हिसाब से कंपनी मार्केट में सर्वाइवल नहीं कर पा रही है, ठीक है। इसकी फाइनेंशियल कंडीशन देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो F S N e commerce venture limited, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये नाम लिखा हुआ है नायका का, ठीक है। कंपनी दोस्तों पर्सनल केयर में काम करती है, ठीक है, जो ब्यूटी प्रोडक्ट रहते हैं उसमें काम करती है, फैशन प्रोडक्ट में कंपनी काम करती है, ठीक है। और इंक्लूडेड बहुत सारे दोस्तों यहाँ पर क्या है कंपनी के पास प्रोडक्ट देखने को मिलते हैं, ठीक है।
पूरी फैशन इंडस्ट्री के। उसके साथ ही आप देख सकते हो कि कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो है दोस्तों चौंसठ हज़ार करोड़ का। अब आप देख सकते हो चौंसठ हज़ार करोड़ की कंपनी मार्केट में किस प्रकार से रेवेन्यू निकाल रही है, ठीक है। पीई अर्निंग रेशो देखिए, ये पीई अर्निंग रेशो बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, पंद्रह सौ साठ का, ठीक है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय छः दशमलव तिरासी परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी साढ़े चार परसेंट, ठीक है। फेस वैल्यू एक रुपये का। अब आप बोल रहे होंगे कि ये कंपनी अगर इतनी बेकार है तो हमें अपडेट क्यों किया जा रहा है, क्योंकि दोस्तों जब आईपीओ के रिलेटेड कंपनी मार्केट में आई थी तो उसने बहुत अच्छा लिस्टिंग गेन दिया था, नीचे आई, नीचे जाने के बाद फिर रिकवरी आई। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको शुरू में भी बताया था कि इसको देख के वो जब इन्वेस्टर ने इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है, अगर मान लीजिए आने फ्यूचर में भी अगर ऐसा रिकवरी आता है दोस्तों तो आप लोगों को इससे दूर रहना है। इसलिए दोस्तों हम ये कंपनी आप लोगों को अपडेट कर रहे हैं। अगर मान लीजिए इस चीज़ को देख के, कंपनी का नाम देख के, आ, ये सोच के कि आईपीओ में अच्छा लिस्टिंग दिया था, कंपनी का मार्केट कैप अच्छा है, चलो ठीक है हम इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, ऐसा बिल्कुल भी गलती मत करिएगा। जब तक कंपनी दोस्तों तीनों क्यू में एक के बाद एक के बाद प्रॉफिट नहीं निकालती, जब तक दोस्तों हमें इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, ठीक है। नीचे अगर आप और भी कंपैरिजन करोगे, ठीक है, क्वार्टरली रिजल्ट को, तो आप देख सकते हो कि क्वार्टरली रिजल्ट में क्या परफॉर्मेंस है। जून 20 में, ठीक है, दो सौ अट्ठासी करोड़ की सेल हुई थी। मार्च 22 में वही सेल्स दोस्तों नौ सौ तिहत्तर करोड़ की है। यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट 45 करोड़ माइनस में था, यहाँ पर मात्र 38 करोड़ ही प्रॉफिट देखने को मिल रहा है ऑपरेटिंग वाला, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो नेट प्रॉफिट है वो चौवन करोड़ माइनस में था, यहाँ पर आठ करोड़ छप्पन लाख, मतलब मैंने आपको अभी बता के लाया हूँ वो प्रॉफिट है, ठीक है। सालाना तौर को भी अगर आप कंपेयर करेंगे तो देखिए मार्च 2018, मार्च 2018 पूरे साल भर में 574 करोड़ की कंपनी ने क्या की थी, सेल की थी। ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकाला था 27 करोड़ माइनस में, ठीक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था 5% माइनस में, ठीक है। सेल्स आप देखिए हर साल इंक्रीज हो रही है, लेकिन प्रॉफिट इंक्रीज नहीं हो पा रहा, ये सबसे बड़ी दिक्कत हमें देखने को मिल रही है। उसके साथ ही नेट प्रॉफिट भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ तक तो कंपनी का लॉस ही लॉस था, लेकिन यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा मार्केट में कंपनी टिकी थी, लेकिन फिर एक बार कंपनी ने क्या किया, लॉस देखने को मिला। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देख सकते हो, ये आपको देखने को मिलेगी कि प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे हैं, एफ I I का भी इसमें स्टेक है और F I I continuously stake increase कर रहे हैं। दिसंबर क्यू को कंपेयर करेंगे मार्च क्यू को तो स्टेक बढ़ते देखने को मिलेगा, लेकिन डी I I ने इसमें से प्रॉफिट बुकिंग की है, ठीक है। तो दोस्तों हमें इस कंपनी से थोड़ा सा दूरी बना के रखना चाहिए। कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे पैमाने पे काम कर रहा है, बहुत अच्छा मार्केट भी कैप्चर करके रखा है। अगर इसको कोई कम, कोई कंपनी कंपटीशन देने आएगी भी तो वो बिल्कुल नहीं टिक पाएगी, क्योंकि अब ये कंपनी मार्केट में भी आ चुकी है और कंपनी दोस्तों पूरी आ, पूरी इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छी तरीके से काम भी कर रही है, लेकिन ये है कि कंपनी प्रॉफिट नहीं निकाल पा रही। जब तक कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं होगी जब तक दोस्तों हमें इस कंपनी को क्या अपनी नज़र से दूर रखना है, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक बेहतरीन अपडेट, ठीक है, नायका के ऊपर। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।